हेलो दोस्तों, Exam Guru चैनल में आपका स्वागत है। मेरा नाम अंकुश। इसमें हम जानेंगे मानव विकास सूचकांक के बारे में, Human Development Index क्या होता है। तो मानव विकास सूचकांक इसकी शॉर्ट फॉर्म है एच डी आई। अब इसका नाम से ही पता चलता है, मानव यानी मनुष्य, विकास का मतलब होता है विकास, और सूचकांक का मतलब होता है लिस्ट या इंडेक्स। तो ऐसा इंडेक्स, ऐसी सूची जिससे हमें मानव के विकास के बारे में पता चले। लेकिन किस मानव की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पर देखिए, जो Human Development Index होता है इसको जारी करता है यूएन। यूएन यानी यूनाइटेड नेशन। अब जो यूएन है वो एक संगठन है जिसके अंदर बहुत सारे देश जो हैं शामिल हैं, और लगभग आज के समय में सारी दुनिया के जो सारे देश हैं वो इसमें शामिल हैं। ठीक है, तो उसकी एक सूची जारी करता है यूएन, और इसी सूची को मानव विकास सूचकांक भी बोला जाता है। तो इससे हमें मानव के विकास के बारे में पता चलता है कि एक देश का जो व्यक्ति है वो कितनी ज़्यादा तरक्की कर रहा है, यानी उसके पास जो है कितना धन है, कितनी शिक्षा है, उसका स्वास्थ्य कैसा है, ये सब चीज़ें इसमें देखी जाती हैं। तो इस आधार पर हम देख एक देश को दूसरे देश से आंकते हैं, यानी कि ये बता सकते हैं कि वो देश विकसित है, विकासशील है अथवा अविकसित है। तो अगर हमें कि ये बताना है कि एक देश विकसित है तो उसके लिए हमें क्या करना होता है, मानव विकास सूचकांक को देखना होता है। ठीक है, अब इसको हम कैसे मापते हैं? यहाँ पर एक देश के अंदर तीन चीज़ें ली जाती हैं, जीवन प्रत्याशा, शिक्षा और प्रति व्यक्ति आय। जीवन प्रत्याशा का मतलब होता है कि एक देश का व्यक्ति कितनी लंबी उम्र तक जीता है। तो जिस देश का व्यक्ति ज़्यादा लंबी उम्र तक जीता है तो उसको ज़्यादा रैंक यहाँ पर दी जाती है। दूसरा इसमें शिक्षा है, और शिक्षा का तो हम सब जानते हैं, जो ज़्यादा पढ़े लिखे लोग होते हैं जिस देश के अंदर, उसको ज़्यादा रैंकिंग यहाँ पर दी जाती है। तीसरा है प्रति व्यक्ति आय, यानी कि एक व्यक्ति एक साल में जितनी आय जनरेट करता है, कमाता है, उसको यहाँ पर देखा जाता है। जो व्यक्ति जिस देश के अंदर भी सबसे ज़्यादा पैसे कमाता है एक व्यक्ति, उसको जो है ज़्यादा रैंकिंग दी जाती है। यहाँ पर जीडीपी की बात नहीं होती है, क्योंकि जीडीपी में क्या होता है कि टोटल सबकी इनकम को जोड़ दिया जाता है। अब सबकी इनकम में क्या होता है, जो बड़े देश होते हैं जिनकी आबादी ज़्यादा होती है तो उनकी जीडीपी बड़ी होती है, लेकिन वहाँ का जो एक व्यक्ति होता है, यहाँ पर हम मानव विकास की बात कर रहे हैं एक व्यक्ति की, तो एक व्यक्ति को इतना ज़्यादा कुछ मिलता नहीं है। ठीक है, तो इसीलिए यहाँ पर प्रति व्यक्ति आय की बात होती है। जब ये प्रति व्यक्ति आय ज़्यादा होती है तो वो देश अपने आप ही डेवलप हो जाता है। ठीक है, क्योंकि वो शिक्षा के ऊपर ज़्यादा खर्च कर सकता है, स्वास्थ्य के ऊपर ज़्यादा खर्च कर सकता है, बाकी चीज़ों पर भी। तो इन तीन चीज़ों के आधार पर हम जो है एक देश को मापते हैं। अब यहाँ पर इसके चार स्तर होते हैं।
यहाँ पर आप मैप देख सकते हैं। तो इसमें क्या होता है, इंडेक्स में एक से लेकर जीरो तक नंबर दिए जाते हैं, पॉइंट दिए जाते हैं। एक का मतलब होता है वो देश जो पूरी तरक्की अपनी कर चुका हो, यानी जितना विकास करना होता है एक देश को वो पूरा विकास वो कर चुका हो। और जीरो का मतलब होता है कोई विकास नहीं, बाकी जीरो तो आपको किसी में नहीं मिलेगा, तो एक भी आपको नहीं मिलेगा, एक के आसपास मिल जाएंगे आपको कंट्री। तो यहाँ पर देखिए रैंकिंग दी गई है, तो इसको चार श्रेणियों में बांटा गया है। यहाँ आठ से लेकर नौ या एक तक की जो श्रेणी होती है, इसमें वो देश आते हैं जो बिल्कुल उच्च श्रेणी के होते हैं, यानी कि इनकी जो पर कैपिटा इनकम होती है वो भी काफ़ी ज़्यादा होती है, इनका जो शिक्षा का स्तर होता है वो भी काफ़ी ज़्यादा होता है, और यहाँ के लोग जो हैं ज़्यादा उम्र जीते हैं। तो यहाँ पर आप मैप में देख सकते हैं जो अमेरिका और कनाडा है, जो यूरोप वाला पार्ट है, और यहाँ पर जापान, साउथ कोरिया है और ऑस्ट्रेलिया। तो ये देश कैसे देश हैं? ये उच्च श्रेणी के देश हैं, ठीक है। और दूसरे नंबर पर यहाँ पर क्या आता है, सात से लेकर आठ तक। तो ये वो देश होते हैं, सॉरी सात से आठ से नहीं, यहाँ पर जीरो पॉइंट है, ठीक है। तो वैसे सात आठ बोल रहा हूँ, तो जीरो पॉइंट सात से लेकर जीरो पॉइंट आठ तक, क्योंकि एक और जीरो के बीच में ही यहाँ पर आपको नंबर मिलेंगे। तो इनके बीच के जो देश आते हैं ये हाई इनकम वाले देश होते हैं, यानी इनकी जो जीडीपी प्रति व्यक्ति आय होती है वो काफ़ी हद तक अच्छी होती है, और जो शिक्षा का स्तर है वो भी काफ़ी अच्छा होता है, ठीक है। और यहाँ के लोग भी काफ़ी अच्छी उम्र जी लेते हैं, लेकिन जो कंपेयर करें हम उच्च श्रेणी वाले इनसे कम है, ठीक है, क्योंकि इनकी इनकम भी ज़्यादा होती है और इनकी शिक्षा भी ज़्यादा होती है, तो इनके पास गुंजाइश होती है कि इतनी ज़्यादा ग्रोथ और कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों तीसरे नंबर पर आते हैं मीडियम, यानी कि जिनकी जो ग्रोथ होती है वो चल रही होती है, आप ये कह सकते हैं विकासशील देश। तो ये तो थे डेवलप्ड कंट्री। विकासशील देश होते हैं ये जीरो पॉइंट पचपन से लेकर जीरो पॉइंट सत्तर के बीच में, ठीक है। तो ये जो देश होते हैं जिनको ये रैंकिंग दी जाती है ये विकासशील देश होते हैं, इनके अंदर ग्रोथ रेट चल रहा होता है। तो इनकी जो जीवन प्रत्याशा होती है ये मीडियम होती है, मतलब इतनी कम भी नहीं होती, स्वास्थ्य की सुविधाएं यहाँ पर होती हैं लेकिन कम होती हैं। शिक्षा स्तर भी जो है ठीक ठाक होता है बीच का नॉर्मल, और जीडीपी प्रति व्यक्ति आय भी जो है इतनी ज़्यादा नहीं होती है, लेकिन ये प्रोग्रेस कर रहे होते हैं, तरक्की कर रहे होते हैं, तो इनके जो है ग्रोथ करने के कारण क्या हो सकता है, ये आगे चल के जो है हाई में पहुँचेंगे, उसके बाद वेरी हाई में, ठीक है। और इसके बाद आते हैं इसके बाद बचे हुए देश, तो इनकी जिनकी भी रैंकिंग जीरो पॉइंट पाँच से नीचे होती हैं वो जो है लो इसमें लो की श्रेणी में रखे जाते हैं, यानी सबसे कम जो है उनको आंका जाता है, क्योंकि इनकी जो शिक्षा का स्तर होता है वो बिल्कुल कम होता है, जीवन प्रत्याशा काफ़ी कम होता है, क्योंकि मेडिकल सुविधाएं नहीं होती, और जीडीपी प्रति व्यक्ति आय तो बिल्कुल ही कम होती है, ठीक है, गुजारा ही कर पाते हैं मुश्किल से। तो इन कंट्रीज़ के अंदर क्या होता है, किसी भी प्रकार का डेवलपमेंट देखने को नहीं मिलता है। लेकिन अगर देश के अंदर सरकार स्टेबल होती है और लोग काम करते रहे तो ग्रोथ होने लगती है। तो यहाँ पर क्या करना होता है, हर कंट्री को जो है अपना नंबर बढ़ाना होता है, तो थोड़ा थोड़ा प्रोग्रेस यहाँ पर दिखाते रहते हैं। बस यहाँ पर आपको श्रेणी याद रखनी है, चार श्रेणी में इसको बांटा जाता है। जो मानव विकास सूचकांक का दोस्तों, इसको 1990 में जारी किया था, पाकिस्तानी अर्थशास्त्री महमूद उल हक द्वारा तैयार किया गया। जारी तो यूएन ने किया था, तो बाद में क्या किया, यूएन ने इसको जो है शामिल कर लिया। अब इन्होंने बता दिया होगा कि हम ऐसे ऐसे जो है एक देश की तरक्की को माप सकते हैं, तो इसके बाद यूएन ने इसको शामिल कर लिया। नोबेल पुरस्कार विजेता amartya sen ने मानव अक्षमताओं पर अपने काम में जो है इसका इस्तेमाल किया था, मानव विकास सूचकांक का। अब हम रेटिंग देखते हैं, तो यहाँ पर पहले रैंक पर आता है नॉर्वे। ये उन्नीस सौ दो हज़ार उन्नीस का डाटा है और 2020 में ये रिपोर्ट जारी की गई थी। तो नॉर्वे इसमें पहले नंबर पर आता है, जिसकी एच डी आई रैंक कितनी है, जीरो पॉइंट नौ पाँच सात, ठीक है, तो पहले नंबर पर है। उसके बाद है आयरलैंड, इसने काफ़ी अच्छी ग्रोथ दिखाई है, सात पायदान ऊपर गया ये पिछले पाँच साल में, हाँ पाँच साल में। तो इसकी एच डी आई रैंक है जीरो पॉइंट नौ पाँच पाँच, इसकी थी नौ पाँच सात। तो हो सकता है नॉर्वे आयरलैंड जो है अब पहले नंबर पर आ गया हूँ, ठीक है, क्योंकि ज़्यादा अंतर नहीं है इसमें। इंडिया की बात करें तो इंडिया की रैंकिंग है यहाँ पर एक सौ इकतीस है पूरी दुनिया में, एक पायदान हम ऊपर गए हैं एक साल में, और हमारी एच डी आई नंबर है जीरो पॉइंट छः चार पाँच, ठीक है। और ग्रोथ भी काफ़ी अच्छी देखने को मिली है पिछले दस सालों में, हर साल जो है एक पॉइंट दो एक प्रतिशत जो है ग्रोथ यहाँ पर दिखाई है। तो बांग्लादेश एक सौ तैंतीसवें नंबर पर है और भूटान हमसे दो नंबर आगे है, मतलब यहाँ पर एक सौ उनतीसवें नंबर पर। भूटान की जो एच डी आई रैंकिंग है वो कितनी है, जीरो पॉइंट छः पाँच चार, ठीक है, और ग्रोथ रेट भी काफ़ी अच्छा है। यहाँ पर आप एक चीज़ नोटिस करेंगे, जो पहले नंबर पर देश हैं, पहले दूसरे तीसरे, उनकी जो ग्रोथ परसेंटेज है वो इतनी ज़्यादा नहीं है। उसके पीछे रीज़न क्या होता है कि इनकी जो ग्रोथ होती है वो पहले ही हो चुकी होती है। अब आयरलैंड के लोग जो हैं काफ़ी अच्छे पढ़े लिखे हैं, इनकी जो पर कैपिटा इनकम वो भी काफ़ी अच्छी है, स्वास्थ्य के लिए भी काफ़ी जो सुविधाएं होती हैं वो हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा क्या ग्रोथ करेंगे ये, ठीक है, जो होना है हो लिया।
लेकिन इंडिया है, भूटान है, बांग्लादेश है, इनके पास मौका है, लोग जो हैं सभी पढ़े लिखे नहीं हैं, तो जितनी चाहें शिक्षा बढ़ा सकते हैं, तो इसीलिए ग्रोथ ज़्यादा देखने को मिलती है। स्वास्थ्य की सुविधाएं भी इतनी ज़्यादा तो नहीं है, तो जितनी भी सरकार यहाँ पर स्वास्थ्य की सुविधाएं देती हैं तो उससे ग्रोथ एकदम से ज़्यादा देखने को मिलती है। तो इसलिए जैसे जैसे ऊपर जाते रहते हैं रैंकिंग, तो ग्रोथ रेट कम होता रहता है। तो यही था इस वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks for watching.